Hello everyone, welcome again to learn with dritiman. तो आज हम करने वाले हैं Chapter नंबर 9। तो ये आपकी जो न्यू NCERT बुक, उसके साथ में hamara rajasthan बुक जो चल रही है वर्तमान में स्कूल में, वही हम पढ़ रहे हैं, ठीक है। तो जिसमें क्लास एट्थ का एट्थ चैप्टर हम लोग ने पढ़ लिया था लास्ट वीडियो में, अब हम 9 चैप्टर को पढ़ेंगे। नाम है ग्रामीण और शहरी प्रशासन। तो rajasthan की polity यदि आप पढ़ेंगे तो आपको ये चैप्टर पढ़ना ही होगा। मैं तो ये कहती हूँ कि आप लोगों को हर चैप्टर इसका पढ़ना चाहिए। वो क्यों? क्योंकि ये सभी चैप्टर आपका बेस क्लियर करेंगे। चाहे आप ft grade की तैयारी करो, 2nd grade की करो, आरएएस की करो, पटवार की, ग्राम सेवक की, कहीं की भी करते हो आप rajasthan के अंदर, तो आप लोगों को इन चैप्टर को, इन बुक्स को पढ़ना बहुत जरूरी है। उसकी वजह क्या है? देखिए, एक तो आप टीचिंग लाइन से यदि जुड़ते हो तो आप अगर अध्यापक बनते भी हो तो इन क्लासेस के बनते हो, ठीक है। रीट का देते हो तो आप एट्थ तक आप यहाँ टीचर बनोगे, तो एट्थ तक की बुकें तो आपको आनी ही चाहिए। उसके बाद जैसे जैसे आप ऊपर जाओगे, 2nd grade में जाओगे, आपको ट्वेल्थ तक की बुक पढ़नी चाहिए। फिर आपको ft grade की तैयारी करते हो तो आपको ग्रेजुएशन की, पोस्ट ग्रेजुएशन की बुक जो है वो पढ़नी चाहिए, ठीक है। यही एक सिंपल सी बात होती है और जिसे आप लोगों को समझना है। किसी भी गाइड के पीछे आप लोग नहीं भागेंगे, ऐसा मैं सोचती हूँ। तो जिन बच्चों ने लास्ट ईयर भी RBSE की बुक्स जो है वो बिल्कुल बहुत अच्छे से जो है देख ली थी, उनको पढ़ लिया था, कई बच्चों ने तो छः छः सात सात बार जो है उन बुक्स को पढ़ा था, तो वही बच्चे हैं 130 प्लस मार्क्स जो है जिनके आए हैं, ठीक है। तो ये जरूरी है आप लोगों का। और अब आप 2nd grade की तैयारी करोगे, 2nd grade में आपको पता है कि आपकी वैकेंसी जो है वो 10,000 समथिंग आने वाली है, तो आप लोगों को अच्छे से ट्वेल्थ तक की बुक तो पढ़नी ही चाहिए। तो यहाँ टेंथ तक की बुक तो मैं पढ़ा ही रही हूँ, और उसके बाद 2nd grade के कोर्स के लिए मैंने खुद के हैंड रिटन नोट्स जो कि आपको ग्रेजुएशन तक वहाँ से जो है नोट्स तैयार करके बनाए गए हैं, मेरे खुद के नोट्स हैं जो कि आप लोगों को प्रोवाइड करवा रही हूँ मैं, जिन बच्चों ने कोर्स लिया है। और वहीं रीट की बात करो तो रीट में भी 6 से लेकर टेंथ तक की सभी RBSE की जो भी, अ, चैप्टर हैं, और इसके अलावा प्लस अभी NCERT के साथ जो ये hamara rajasthan की चल रही है बुक, इसके क्वेश्चन आंसर, ये जब आप पढ़ जाएँगे आपको कोई नहीं रोक सकता, दुनिया की कोई ताकत आपको नहीं रोक सकती है टीचर बनने से, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं चैप्टर ग्रामीण और शहरी प्रशासन। विद्यालय से छुट्टी होने पर सोनू जब घर पहुँची तो देखा घर पर पास के विद्यालय के शिक्षक उनके माता-पिता से बातचीत कर रहे थे। तब शिक्षक महोदय ने सोनू से कहा, अच्छा हुआ तुम आ गई।
इस रविवार को विद्यालय में अपने जन्म प्रमाण पत्र, आधार कार्ड, राशन कार्ड की प्रतिलिपि जमा कर एक फॉर्म भर देना। सोनू ने पूछा कि ऐसा क्यों करना है, तो उन्होंने बताया कि वह अगले माह 18 वर्ष की होने जा रही है। ठीक है, याद रखना, सोनू कितने की होने जा रही है? 18 वर्ष की। तो आने वाले समय में अब उसे मतदान करने का अधिकार मिल जाएगा। तो मतदाता कौन होता है? जिसकी आयु 18 वर्ष से अधिक हो, लेकिन उसके लिए उसका नाम मतदाता सूची में जुड़वाना जरूरी है। साथ ही मतदाता पहचान पत्र जारी होने पर ही उसे मत देने का अधिकार मिलेगा। तो जैसे ही 18 वर्ष की आयु पूरी हो जाए आपके आसपास, आपके घर में, तो बिल्कुल उनको बताइए कि सबसे पहले मतदाता सूची में अपना नाम जुड़वाएं। सोनू ने पूछा कि यह काम जब निर्वाचन विभाग का होता है तो आप क्यों कर रहे हैं? तब उन्होंने बताया कि निर्वाचन विभाग द्वारा ही विभिन्न सरकारी कर्मचारियों को यह कार्य सौंपा जाता है, जिनका कार्य घर घर सर्वे करके 18 वर्ष की आयु वाले युवक युवतियों के नाम को जोड़ने के साथ नए एवं वंचित मतदाताओं को जोड़ना, ये इनका काम होता है। और जो लोग एक जगह से दूसरी जगह जा चुके हैं, पलायन कर चुके हैं अथवा मृत मतदाताओं के नाम को मतदाता सूची से हटाने का काम करना होता है। किनको करना होता है? ये काम निर्वाचन विभाग का होता है और उनके अंडर में जो बहुत सारे सरकारी कर्मचारी होते हैं वो लोग घर घर जाकर जो है वो आंकड़े एकत्रित करते हैं। कई नाम जो है जो 18 वर्ष के होने जा रहे हैं उनको जोड़ा जाता है और जिनकी मृत्यु हो चुकी है उन परिवारों में तो उनको मतदाता सूची से उनका नाम हटाया जाता है। सोनू ने पूछा कि फिर आप विद्यालय में नहीं पढ़ाते हैं क्या? तब शिक्षक बोले, नहीं बेटा, यह पढ़ाने के अतिरिक्त कार्य है जिसे जिला प्रशासन द्वारा सौंपा गया है। तो कार्य किसको सौंपा गया है? जिला प्रशासन द्वारा शिक्षकों को ये कार्य सौंपा गया है। सोनू के पिता बोले कि जिस प्रकार घर के मुखिया के रूप में घर के बुजुर्ग होते हैं, उनके निर्णयों को सभी मानते हैं, उनके सामने हम अपनी इच्छा या समस्या रखते हैं तो वे उसका समाधान करते हैं। घर के सदस्यों की सुरक्षा, स्वास्थ्य, भोजन आदि की पूर्ति भी तो परिवार के सदस्यों द्वारा ही की जाती है। तब शिक्षक महोदय बोले कि सोनू, आपके पिता ने परिवार के उदाहरण से सरकार के कामकाज को बताया, ये अच्छा प्रयास था। जिस प्रकार घर का प्रशासन मुखिया और घर के सदस्यों के कार्य और दायित्व से पूरा होता है या चलता है, तो उसी प्रकार से ही हमारी जो स्थानीय स्तर की सरकार होती है त्रिस्तरीय व्यवस्था से चलती है। ग्राम प्रशासन में यह क्रम ग्राम पंचायत, पंचायत समिति और जिला परिषद के रूप में छोटे से बड़े क्रम में चलता है। ठीक है, तो हम जब ग्रामीण स्तर की बात करें तो यहाँ पर क्रम कैसे चलता है? यहाँ पर क्रम जो है वह नीचे से ऊपर की ओर चलता है और इसे त्रिस्तरीय व्यवस्था कहा जाता है, ठीक है। सबसे निम्न में यदि देखेंगे तो यहाँ पर आपको ग्राम पंचायत मिलेगी, उसके बाद ग्राम पंचायत समिति मिलेगी और सबसे ऊपर जिला परिषद मिलेगी। वहीं पर यदि हम बात करेंगे किसकी, शहरी प्रशासन की, तो वहाँ हमको व्यवस्था जो है वो इस तरीके की मिलेगी, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, इस तरीके का मतलब क्या है कि यहाँ पर आप देखेंगे तो नगर पालिका इसके अलग कार्य होंगे और नगर परिषद के अलग कार्य होंगे और नगर निगम के अलग कार्य होंगे। जबकि ये जो ढांचा है ये किसका है, त्रिस्तरीय व्यवस्था किसकी है, ये ग्रामीण प्रशासन की है। नेक्स्ट देखिए, ग्रामीण प्रशासन, ग्रामीण क्षेत्रों में समस्त वर्गों के लोगों की लोकतंत्र में अधिकतम भागीदारी सुनिश्चित करने के लिए हमारे देश में तिहत्तरवें संविधान संशोधन, इसके अंतर्गत पंचायती राज व्यवस्था को अपनाया गया, ठीक है। पंचायती राज व्यवस्था को किस विधेयक के अंतर्गत अपनाया गया, तिहत्तरवें संविधान संशोधन के अंतर्गत। इसे एक संवैधानिक दर्जा दिया। इसकी ग्यारहवीं अनुसूची में पंचायती राज व्यवस्था के त्रिस्तरीय ढांचे के उनतीस कार्यों का उल्लेख किया गया है। बहुत ही इंपॉर्टेंट लाइन है। अब तक हमने जो पढ़ा वो समझने का था, अब समझने का क्या है कि त्रिस्तरीय व्यवस्था है एक तो ग्रामीण प्रशासन में, ऊपर से ये जो पंचायती राज व्यवस्था है इसे तिहत्तरवें संविधान संशोधन विधेयक के अंतर्गत संवैधानिक दर्जा दिया गया है और ग्यारहवीं अनुसूची में त्रिस्तरीय ढांचे के उनतीस कार्यों का उल्लेख किया गया। याद रखें उनतीस कार्य। सोनू ने शिक्षक से पूछा कि ये त्रिस्तरीय ढांचा क्या होता है। तब शिक्षक महोदय ने इसे चार्ट के माध्यम से बताया कि ग्रामीण स्तर पर यह त्रिस्तरीय व्यवस्था है जिसके तहत हमारा शासन काम करता है। तो देखिए यहाँ पर यह ढांचे का स्वरूप है जिसे आपको भी समझना है। को सबसे निम्न में जो है वह कौन सा स्तर है, ग्राम पंचायत, ठीक है, जिसमें सरपंच होता है, ग्राम विकास अधिकारी होता है। उसके ऊपर पंचायत समिति होती है, कई ग्राम पंचायत मिलकर पंचायत समिति का निर्माण करती है। तो यहाँ पर प्रधान होता है, खंड विकास अधिकारी होता है। जिला परिषद, यहाँ जिला प्रमुख होता है और मुख्य कार्यकारी अधिकारी होता है, ठीक है। तो ये आपको याद रहने चाहिए कि कौन सा अधिकारी जो है वह किसमें आएगा। जिला परिषद, पंचायत समिति और ग्राम पंचायत के क्या काम होते हैं, तो सबसे पहले हम पढ़ेंगे ग्राम पंचायत। स्वच्छता एवं पेयजल व्यवस्था। अब देखिए इनको एक एक को पढ़ना बहुत जरूरी है। क्यों? क्योंकि आप कहीं भी देखेंगे तो आप इसमें कंफ्यूज हो जाएँगे कि ये जो सभी कार्य हैं इसके भी तो हैं, इसके भी हैं, इसके भी हैं, तो हम कैसे याद रखें। तो यहाँ पर याद रखिए कि स्वच्छता एवं पेयजल व्यवस्था किसका काम है, ग्राम पंचायत का। मार्ग में प्रकाश व्यवस्था इसका कार्य है।
मनरेगा कार्यक्रम का क्रियान्वयन एवं आवेदकों को रोज़गार उपलब्ध करना। तो हमने पढ़ा था कि मनरेगा के अंतर्गत जो है सौ दिन कम से कम जो है रोज़गार मिले। सार्वजनिक वितरण प्रणाली, ग्रामीण सड़कों का रखरखाव, ये सारे कार्य ग्राम पंचायत के हैं। फिर है पंचायत समिति। पंचायतों के कार्यों की समीक्षा व पर्यवेक्षण करना। तो ये पंचायत समिति का कार्य है कि इस ग्राम पंचायत के कार्य जो हैं सही हो रहे हैं या नहीं हो रहे हैं, उसकी समीक्षा करना और उसका क्या करना, पर्यवेक्षण करना। नवनिर्वाचित सरपंचों, जो भी सरपंच नए निर्वाचित होकर आए हैं, पंचों को प्रशिक्षण देना कि कैसे आप लोग आगे कार्य करोगे, उनका मार्गदर्शन करना। सरपंचों, पंचायत समिति सदस्यों व जिला परिषद सदस्यों में समन्वय करना। तो इसका कार्य ये भी है कि पंचायत समिति और ग्राम पंचायत जो है, इनके बीच में जो सदस्य हैं, तो इनके जो सदस्य हैं इनके साथ में समन्वय स्थापित करना और साधारण सभा की बैठक का आयोजन करना। नेक्स्ट देखें जिला परिषद, इसके कार्य क्या हैं? एक तो इसका कार्य क्या है कि पंचायत समिति और जो ग्राम पंचायत हैं इनकी निधियों का अंतरण करना, स्थानीय आवश्यकताओं और स्रोतों के अनुसार पंचायत समितियों की क्षेत्रीय योजनाओं को समेकित कर ज़िले के लिए अंतिम योजना तैयार करना। तो यहाँ पंचायत समिति जो कि ग्राम पंचायत को गौर कर रही थी, इसके जो भी कार्य हैं उनकी समीक्षा कर रही थी, देख रही थी, वहीं पर पंचायत समिति के कार्यों को कौन देख रहा है? जिला परिषद, ठीक है। और यहाँ पंचायतों की ग्राम सभाएँ और बैठकों का पर्यवेक्षण जो है वो जिला परिषद करती है। वहीं पंचायत समिति और पंचायत की जो निधियाँ हैं इनका अंतरण करना भी इसका कार्य होता है। किसका? जिला परिषद का। फिर देखिए ग्राम पंचायत जो है उसका काम जन्म, मृत्यु और विवाह पंजीकरण करना होता है। तो इसको आप बहुत ध्यान से कर लें याद कि हमारा जो जन्म, मृत्यु और विवाह पंजीकरण है जो वो कौन कराता है, ठीक है। तो यहाँ पर कौन करवाता है? यहाँ पर ग्राम पंचायत करवाती है। आपदाओं, महामारी के समय जिला प्रशासन से समन्वय रखना, चारागाह वनों का विकास करना, मानव और पशु स्वास्थ्य, पोषण, परिवार कल्याण कार्यक्रमों में सहायता, स्थानीय भौतिक संसाधनों का विकास एवं समुचित उपयोग करना। यानी गाँव में जो भी कुछ परेशानी है, गाँव के जो भी व्यक्ति हैं उनके लिए हर कार्य करना ग्राम पंचायत का काम है। वहीं पंचायत समिति की बैठक और स्थानीय समितियों के द्वारा द्वारा लिए निर्णय की अनुपालना का नियंत्रण रजिस्टर रखना। तो यहाँ पर जो पंचायत समिति होती है उसकी एक तो बैठक करना और जो स्थानीय समितियों के द्वारा जो भी निर्णय लिए जाते हैं उनकी अनुपालना करना और ये सभी कुछ जो है रजिस्टर रखना किसका काम होता है? पंचायत समिति का काम होता है, ठीक है। कार्यस्थल एवं पंचायत मुख्यालय पर वास्तविक व्यय को दर्शाने वाले बोर्ड लगवाना, पशु मेलों का आयोजन करना। अब ये लाइन जो है वो इम्पोर्टेंट है, पूछा जा सकता है कि गाँव का जो क्षेत्र है वहाँ पर पशु मेलों का आयोजन कौन करवाता है, ग्राम पंचायत, पंचायत समिति या जिला परिषद। तो क्या याद रखेंगे आप? पंचायत समिति, ठीक है। उसके बाद देखिए यहाँ पर ग्रामीण स्वच्छता और ग्रामीण आवासन कार्यक्रम चलाना, ग्रामीण क्षेत्रों में जनता की शिकायतों को दूर करना, प्राथमिक शिक्षा की गुणवत्ता निश्चित करना। तो तीनों के काम जो हैं वो अलग-अलग हैं, इनको मिक्स नहीं करेंगे, इनको आपको बहुत अच्छे से ध्यान में रखना है। नेक्स्ट देखिए ग्राम पंचायत। ग्राम पंचायत लोकतंत्र की प्रथम इकाई है जो वार्ड पंचों, उप सरपंच और सरपंच से मिलकर बनती है। तो ग्राम पंचायत किन से मिलकर बनती है? वार्ड, वार्ड के जो पंच हैं उनसे, उप सरपंच और सरपंच से मिलकर बनती है। इन पंचायतों का चुनाव राज्य चुनाव आयोग द्वारा संपन्न किया जाता है। इंपॉर्टेंट लाइन कि जो ये पंचायत होती है, ग्राम पंचायत या ग्राम परिषद है, इसके अलावा जिला परिषद है, तो इनके जो चुनाव हैं ये राज्य चुनाव आयोग ही संपन्न करवाएगा। पंचायत का कार्यकाल पाँच वर्ष का होता है, तो चाहे वो ग्राम पंचायत हो, पंचायत समिति हो या जिला परिषद हो, तो इनका जो कार्यकाल है वह पाँच वर्ष का ही रहता है। लेकिन ग्राम पंचायत के प्रमुख सरपंच को अविश्वास प्रस्ताव द्वारा निर्धारित समय से पहले भी हटाया जा सकता है, ठीक है। तो यहाँ पर प्रमुख हो गया, सरपंच हो गया, तो इनके लिए यदि अविश्वास प्रस्ताव आता है तो इनको समय से पहले हटाया जा सकता है। ग्राम पंचायत में सचिव का कार्य सरकारी कागजातों के रिकॉर्ड को रखना एवं बैठक की कार्यवाही को लिखना है। तो ये जो सचिव होता है ग्राम पंचायत में, जो सचिव, इसका काम क्या होता है? जो भी रिकॉर्ड होते हैं उनको रखना होता है और बैठक की जो कार्यवाही होती है उसको लिखना होता है। ये जो सचिव होता है इसको यहाँ पर कौन अपॉइंटमेंट करता है? तो इसको सरकार करती है, ठीक है। ग्राम पंचायत की प्रत्येक माह कम से कम दो बैठक होनी आवश्यक है। बिल्कुल एंड में इस पैराग्राफ में लाइन जो है बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट दी गई है। तो यहाँ पर दो से अधिक बैठक हो सकती हैं, लेकिन प्रत्येक माह कम से कम दो बैठक होनी आवश्यक है। किसकी? ग्राम पंचायत की। वहीं पर हम ग्राम सभा की यदि बात करते हैं तो एक वर्ष में, एक वर्ष में दो बैठक जो है वो तो होनी ही चाहिए।
आपकी ग्राम पंचायत के निर्वाचित पदाधिकारी के नाम बताएँ। तो यहाँ सरपंच का नाम, उप सरपंच का नाम, वार्ड पंच का नाम आ जाएगा। नेक्स्ट देखिए पंचायत समिति। तो अभी हमने ग्राम पंचायत को देखा। पंचायत समिति, ग्राम पंचायत या जिला परिषद, इनको जोड़ने वाली महत्वपूर्ण कड़ी है। तो बिल्कुल जो बीच में आती है, मध्य में आती है, वो क्या है? पंचायत समिति है, जो कि ग्राम पंचायत और जिला परिषद को जोड़ रही है। राज्यों के जिलों को विकास की दृष्टि से कुछ छोटे विकास खंडों में विभाजित किया जाता है और इन विकास खंडों पर ही पंचायत समिति का गठन किया जाता है। इसके निर्वाचित सदस्य ही प्रधान होते हैं, उप प्रधान का चुनाव लड़ते हैं। पंचायत समिति क्षेत्र के अंतर्गत आने वाली ग्राम पंचायतों के सरपंच इसके पदेन सदस्य होते हैं। पंचायत समिति सदस्य के लिए न्यूनतम 25 वर्ष होनी आवश्यक है। प्रधान तथा उप प्रधान को पंचायत समिति संबंधित कार्यों में मदद करने के लिए राज्य सरकार द्वारा एक खंड विकास अधिकारी, ब्लॉक डेवलपमेंट ऑफिसर नियुक्त किया जाता है। कौन करता है ये? राज्य सरकार। ठीक है, कहाँ पर? पंचायत समिति में। पंचायत समिति के सदस्यों का कार्यकाल भी पाँच वर्ष का होता है। तो तीनों का ही पाँच वर्ष का ही होता है, चाहे वो ग्राम पंचायत की बात कर लो, पंचायत समिति की कर लो या फिर जिला परिषद की कर लो। ठीक है, तो ये चीज जो है वो आप ध्यान में रखें। आओ अभ्यास करें। आपके जिले में कितनी पंचायत समितियाँ हैं नाम लिखिए। तो बिल्कुल सिंपल वे में ही शब्द जो है वो यहाँ पर लिखे गए हैं। जो नहीं जानते हैं बच्चे तो बिल्कुल पैराग्राफ जो है इनके लिए पढ़ना बेहद जरूरी है, क्योंकि यहाँ पर आप लोग यदि पढ़ते हैं तो धीरे-धीरे राज्य स्तर पर, उसके बाद केंद्र स्तर पर ऐसे ही पहुँचा जाता है और चीजें समझ में आ जाती हैं। सबसे पहले आपको जो त्रिस्तरीय व्यवस्था है इसको समझना बहुत जरूरी है। तो ये सब एक दूसरे से ही लिंक हैं। जिला परिषद पंचायती राज व्यवस्था की सबसे ऊपरी जो संस्था है वह जिला परिषद है। यह जिला स्तर पर विकास की योजनाएँ बनाती है। ठीक है, तो जिला परिषद जिला स्तर पर विकास की योजना बनाएगी। प्रत्येक जिले में कुछ ग्राम पंचायतों को मिलाकर एक वार्ड बनाया जाता है। तो देखिए यहाँ पर एक जिले में जितनी भी ग्राम पंचायतें हैं इनको मिलाकर एक वार्ड बना दिया और इस तरह गठित प्रत्येक वार्ड से एक सदस्य का जो है वो चुनाव उस वार्ड के मतदाताओं के द्वारा किया जाता है। ठीक है, यानी कि उस वार्ड में से एक हेड जो है वह चुना जाएगा अब, तो इसके लिए उस वार्ड के मतदाताओं के द्वारा जो है वह निर्वाचन या चुनाव जो है वह करवाया जाता है। यह सदस्य जिला परिषद के सदस्य कहलाते हैं। तो जो भी वोट डाल रहे होते हैं वो सभी जिला परिषद के सदस्य कहलाएँगे। जिला परिषद के निर्वाचित सदस्यों के अतिरिक्त जिले के पंचायत समितियों के प्रधान, जिले से निर्वाचित विधानसभा सदस्य, जिले से निर्वाचित लोकसभा, राज्यसभा सदस्य भी जिला परिषद के सदस्य होते हैं। ठीक है, अब ये लाइन जो है वो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर हम भूल जाते हैं कि लोकसभा और राज्यसभा के सदस्य भी जिला परिषद के सदस्य होते हैं। ठीक है, और ये सभी जो है एक ऐसे सदस्य का जो है चुनाव करते हैं जो कि जिला परिषद का हेड होगा। जिला परिषद के निर्वाचित सदस्य मिलकर जिला प्रमुख तथा उप जिला प्रमुख का चुनाव करते हैं, ठीक है? अब जिले की बात आती है तो हम भूल जाते हैं कि जिला परिषद के चुनाव में कौन-कौन जो है शामिल होंगे। तो यहाँ पर जो उस जिले से निर्वाचित विधानसभा है तो वहाँ का सदस्य भी शामिल होगा और जिले से निर्वाचित जो लोकसभा है, राज्यसभा है, वो सदस्य भी यहाँ पर शामिल होते हैं, ठीक है? उसके बाद ये चुनाव करते हैं और इसमें से जिला प्रमुख और उप जिला प्रमुख जो है वो चुना जाता है। जिला प्रमुख को जिला परिषद के समस्त कार्यों में मदद करने के लिए राज्य सरकार द्वारा एक मुख्य कार्यकारी अधिकारी की नियुक्ति की जाती है, जो कि जिला प्रमुख को जिला परिषद के कार्यों में मदद करेगा। जिले में समस्त विकास कार्यों का उत्तरदायित्व जिला परिषद का होता है। तो ये जिला स्तर पर विकास की योजनाएं बनाती है। अब देखिए कि ये जो तीनों संस्थाएं हैं, ग्राम पंचायत, पंचायत समिति और जिला परिषद, तो इनकी जो आय के स्रोत हैं वो क्या होंगे? तो सबसे पहले देखिए ग्राम पंचायत, तो विभिन्न प्रकार के कर हो गए, जैसे भवन कर हो गया, वाहन कर हो गया, क्रय विक्रय कर हो गया, मेले हाट बाजारों से प्राप्त आय हो गई, सरकार से प्राप्त अनुदान हो गया, समुदायों से प्राप्त अनुदान, दोषियों से एकत्र दंड राशि। तो ग्राम पंचायत जो है उसकी आय का स्रोत जो है वो ये होते हैं, ठीक है। हम कहते हैं कि हमारे जो घर पर जो है वो टैक्स लग रहा है, ठीक है, या हमारे वाहन पर टैक्स लग रहा है, या हम कोई भी खरीदारी करते हैं तो वहां पर हमें कर देना पड़ता है। तो ये जाता कहाँ है? ग्राम पंचायत में जाता है। यदि हम ग्रामीण क्षेत्र की बात करें, ग्रामीण स्वशासन की बात करें। नेक्स्ट देखिए पंचायत समिति जो है उसे आय जो है कहाँ से प्राप्त होती है? तो स्थानीय करों और शुल्कों से प्राप्त आय, राज्य सरकार से प्राप्त अनुदान, मेले हैं, हाट बाजारों से प्राप्त आय, विभिन्न सरकारी परियोजनाओं को चलाने के लिए सरकार द्वारा उपलब्ध कराई गई राशि, व्यापारी, व्यवसायों एवं उद्योगों पर लगाए गए कर से प्राप्त आय जो है वह पंचायत समिति की आय का स्रोत बनता है।
अब देखिए जिला परिषद की यदि हम बात करें तो केंद्र और राज्य सरकार द्वारा जो प्राप्त अनुदान है वहाँ पर हमने क्या देखा था, पंचायत समिति में यह राज्य सरकार जो है वो अनुदान दे रही है, ठीक है। लेकिन जिला परिषद को केंद्र और राज्य दोनों से प्राप्त अनुदान मिलता है और पंचायत समितियों से की गई वसूलियाँ, ठीक है, इससे जो निम्न स्तर पर जो है संस्था कौन सी, पंचायत समिति, तो इससे ये वसूला जाता है। राजस्व का एक निश्चित हिस्सा जो है वह इसके पास आ जाता है। सरकारी और गैर सरकारी ऋण लोगों द्वारा दिए गए अनुदान, तो इससे जो है जिला परिषद की आय जो है वह बनती है। सोनू बोली, गुरुजी अब मुझे पता चल गया कि मुझे मेरे जन्म प्रमाण पत्र को बनाने के लिए कहाँ जाना होगा, ग्राम पंचायत जाना होगा। लेकिन मुझे यह भी बताइए कि ग्राम सभा क्या होती है। तो चलिए अब हम भी जानते हैं ग्राम सभा क्या है। ग्राम सभा देखिए, ग्राम सभा पंचायती राज की आधारभूत संस्था है। ग्राम सभा का क्षेत्र एक राजस्व ग्राम होता है। सामान्यतः प्रत्येक ग्राम पंचायत की अपनी ग्राम सभा होती है, ठीक है। ग्राम सभा के सदस्य उस राजस्व गाँव में रहने वाले सभी मतदाता होते हैं। तो यहाँ ग्राम सभा में जो भी सदस्य हैं वो सभी सदस्य जो हैं उस गाँव में रहने वाले मतदाता हैं। इसका अर्थ क्या है कि जिनकी आयु 18 वर्ष से ऊपर है वो सभी ग्राम सभा के सदस्य हैं। ग्राम सभा की बैठकों में भाग लेना उनका अधिकार है, कर्तव्य है। एक तरह से ग्राम सभा भारत में प्रत्यक्ष प्रजातंत्र का उदाहरण है, जिसके तहत ग्रामवासी स्थानीय समस्याओं और विकास के संबंध में सीधे भाग लेते हैं। तो यहाँ पर आप लोग कोई भी प्रक्रिया जो है वो आप लोगों को अपनानी नहीं पड़ेगी, क्योंकि यहाँ सिंपल सी बात है, यदि आपकी एज जो है वो 18 वर्ष है तो आप ग्राम सभा की बैठक में भाग ले सकते हो। उसके बाद देखिए, सामान्यतः हर तीन महीने में ग्राम सभा की एक बैठक बुलाई जानी आवश्यक है। तीन महीने में ग्राम सभा की एक बैठक, यानी साल में कितना हो गया, चार बार, ठीक है, साल में चार बार जो है वो बैठक बुलाई जानी आवश्यक है। देखिए इस लाइन को जो है वो मैं आपको क्लियर करके बताऊँगी, ठीक है, तो इसको जो है वो आप रखें संभाल कर, अगले वीडियो में मैं इसका आंसर जो है वो बताऊँगी। थोड़ा सा मुझे यहाँ पर डाउट हो रहा है, ठीक है, तो इस चीज को आपको समझना है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं कि आमतौर पर 26 जनवरी को बुलाई जाती है ग्राम सभा की बैठक, 1 मई को, 15 अगस्त को और 2 अक्टूबर को। और आवश्यकता पड़ने पर यदि ग्राम पंचायत का मुखिया चाहता है तो ग्राम सभा की और भी बैठक आयोजित कर सकता है। नेक्स्ट देखिए, ग्राम न्यायालय। ग्रामीण क्षेत्रों में ग्राम पंचायत स्तर पर शीघ्र एवं सुलभ न्याय दिलाने हेतु ग्राम न्यायालय एक्ट 2008 के तहत ग्राम न्यायालयों की स्थापना की गई थी।
Rajasthan में भी पहला ग्राम न्यायालय जयपुर ज़िले के बस्सी में खोला गया। तो ये लाइन जो है वो आपके एग्ज़ाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। इन ग्राम न्यायालयों में न्यायिक अधिकारियों की नियुक्ति उच्च न्यायालयों के परामर्श से की जाती है। तो यहाँ हमने ग्रामीण स्वशासन के बारे में बहुत अच्छे से समझ लिया है। तो हमने क्या पढ़ा है कि जो पंचायती राज का त्रिस्तरीय ढांचा जो है वो कैसा होता है, जिसमें सबसे नीचे जो है वो ग्राम पंचायत होती है, फिर पंचायत समिति होती है, फिर जिला परिषद होती है, ठीक है। ग्राम पंचायत में सरपंच होगा, ग्राम विकास अधिकारी होगा, पंचायत समिति में प्रधान होगा, एक खंड विकास अधिकारी होगा और जो सबसे उच्च जो है संस्था जिला परिषद, तो वहाँ जिला प्रमुख होगा और भी जो है, जो भी काम करने वाले अधिकारी जो हैं वो जिला स्तर पर होंगे, ठीक है। फिर हमने देखा कि कार्यकाल जो है वो पाँच वर्ष का होता है, लेकिन जो ग्राम पंचायत है उसमें प्रमुख है और सरपंच जो है, तो यदि अविश्वास प्रस्ताव आता है तो उनको समय से पहले हटाया जा सकता है, ठीक है। और कम से कम ग्राम पंचायत में जो है दो बैठक जो है एक महीने में होनी आवश्यक है, तो ये चीज आप ध्यान में रखें। उसके बाद हमने जिला परिषद देखा था जो कि त्रिस्तरीय ढांचे में सबसे ऊँची संस्था है, ठीक है। तो उसमें हमने ये देखा था कि जिला परिषद जो होता है उसमें जो जिला परिषद के जो सदस्य होते हैं वो कौन-कौन होते हैं, विधानसभा सदस्य होते हैं उस जिले के, और लोकसभा और राज्यसभा सदस्य जो हैं वह भी होते हैं जिला परिषद के सदस्य, ठीक है। तो यहीं तक आज हम पढ़ेंगे। हमने आज ग्राम सभा के बारे में, ग्राम पंचायत के बारे में, पंचायत समिति के बारे में और जिला परिषद के बारे में समझा। नेक्स्ट वीडियो में हम नगरीय स्वशासन को पढ़ने वाले हैं। तो तब तक जो आपको पढ़ाया है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये चैप्टर, आप लोग उसको पढ़िएगा। इसके बाद ही आप लोगों को राज्य सरकार जो है वो समझ में आएगी। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.